दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि अगर आपको Stock Market के बारे में जीरो नॉलेज है फिर भी आप कैसे Stock Market में इन्वेस्ट करेंगे और कैसे एक बेस्ट स्टॉक चूज करेंगे। So hello guys, myself Manoj Bhardwaj. Today we will discuss about some basic knowledge of stock market for beginners. Well, stock market देखा जाए बिल्कुल बिगिनर लेवल पे, बिल्कुल बेसिक लेवल पे, तो ये दो एनालिसिस पे चलता है। फर्स्ट is fundamental analysis और दूसरा है टेक्निकल एनालिसिस। तो बात करते हैं इसमें सबसे पहले फंडामेंटल एनालिसिस की। वेल, सच बताऊं तो अगर आप बिगिनर हो, अगर आप जीरो से स्टार्ट कर रहे हो Stock Market में, तो फंडामेंटल हमारे लिए नहीं है, हम जैसों के लिए नहीं है जो बिल्कुल अभी नए हैं इस मार्केट में या इस फील्ड में, क्योंकि फंडामेंटल एनालिसिस में बहुत सारे फैक्टर होते हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं, उसको हम एनालाइज करके प्रेडिक्ट करते हैं, बेस्ट स्टॉक चुनते हैं। जैसे कि इसमें हो गया इसका मार्केट रेवेन्यू कितना है, इस कंपनी का टोटल कैपिटलाइजेशन कितना है, इस कंपनी ने पिछले साल कितना प्रॉफिट गेन किया, इसके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं, इसका टॉप मैनेजमेंट क्या प्लान कर रहा है और इसका कॉम्पिटिटर्स वो किस लेवल पे काम कर रहे हैं, क्या उसके कॉम्पिटिटर्स ऊपर हैं इससे या नीचे हैं, वो नीचे हैं तो वो क्यों नीचे हैं और ये कंपनी और जो पीछे है तो क्यों पीछे है। इसमें मतलब आपको बहुत गहरी नॉलेज चाहिए होती है फंडामेंटल एनालिसिस से स्टॉक पिक करने के लिए। सो, अगर जो हम बिगिनर हैं तो हम फंडामेंटल एनालिसिस पे नहीं जाते हैं, इसको कट करते हैं। वेल, अब बात करते हैं टेक्निकल एनालिसिस। अब टेक्निकल एनालिसिस में क्या होता है, जैसे कि ये मतलब नाम से ही समझ में आ रहा है कि टेक्निकल, इसमें क्या होता है, हम किसी भी स्टॉक का, किसी भी शेयर का एक ग्राफ देखते हैं ईयर टू ईयर, मतलब उसके शुरुआत से लेके अब तक जितने भी उसके जो ट्रेंड रहे हैं, up up down up down जो भी ट्रेंड रहे हैं उसको हम फॉलो करते हैं और उस ट्रेंड के बेसिस पे हम वो पर्टिकुलर स्टॉक चूज करते हैं। वेल, अब ये ग्राफ देखते कैसे हैं और इस ग्राफ के बेसिस पे हम कैसे स्टॉक प्राइस को चूज करते हैं और उस पे अपना पैसा लगाते हैं। देखो, जो भी कोई कंपनी होती है या कोई भी पोर्टफोलियो, जैसे निफ्टी फिफ्टी में टॉप फिफ्टी कंपनियों के जो स्टॉक होते हैं उसका ग्राफ शो होता है निफ्टी फिफ्टी की वेबसाइट, तो हम उसमें देखते हैं कि ग्राफ किस लेवल पे चल रहा है, ये ऊपर जा रहा है या नीचे जा रहा है। अगर जो ऊपर जा रहा है तो इसका मतलब है कि मार्केट ऊपर जा रहा है, यानी कि प्रॉफिट, लोग प्रॉफिट अपना गेन कर रहे हैं जिन्होंने अपना लगाया होता है। अगर जो ग्राफ नीचे आ रहा है तो उसका मतलब होता है कि मार्केट लॉस में चल रहा है, यानी कि उस टाइम पे आपको स्टॉक नहीं खरीदने हैं। और एक होता है कि मतलब वो स्टेबल रहता है, ना ऊपर जाता है ना नीचे रहता है, बस वो एक सीधी लकीर में चलता रहता है। तो ये होते हैं टेक्निकल एनालिसिस। वेल, अब कैसे आइडिया लगाएंगे कि इस टाइम पे हमें स्टॉक में पैसे लगाने चाहिए। वेल, इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज होती है जो होती है पीई रेशियो। बेसिकली ये पीई रेशियो ये दिखाती है कि हमें कौन से स्टॉक पे पैसे लगाने चाहिए, कौन से स्टॉक पे नहीं लगाने चाहिए। इसको आप बिल्कुल ऐसे डिनोट करो कि अगर किसी स्टॉक का या किसी पोर्टफोलियो का पीई रेशियो कम है तो आपको उस टाइम पे वो स्टॉक ले लेना चाहिए, और अगर किसी कंपनी या पोर्टफोलियो का पीई रेशियो बहुत ज्यादा है तो उस टाइम आपको उस पर थोड़ा सा सावधानी बरतनी चाहिए या उस पर थोड़ा सा ना ही लगाए तो ज्यादा बेहतर रहता है। और निफ्टी फिफ्टी की जो पोर्टफोलियो है, जो ग्राफ ट्रेंड शो करता है, उस पर सालों साल का डेटा, उस पर कई सालों का डेटा दिखाई देता है। मींस मार्केट कहां से शुरू हुआ था और आज वो किस लेवल पे पहुंचा हुआ है, वो सारा उस पर उस निफ्टी फिफ्टी की वेबसाइट पे दिखाई देता है। तो इसमें एक एवरेज लगाया हुआ है कि मार्केट जो है कभी भी दस से नीचे नहीं गया। मीन्स जो पीई है, जो पीई रेशियो है वो कभी भी दस से नीचे नहीं जाता है और कभी भी तीस से ऊपर नहीं गया है। मींस पीई रेशियो अगर दस के करीब है, ग्यारह, बारह, तेरह, तो उस टाइम आप पैसा लगा सकते हो, नो डाउट आप एक अच्छा प्रॉफिट गेन कर सकते हो इन फ्यूचर में। और अगर आप देखते हो ग्राफ अप ट्रेंड में है और वो लगभग तीस के करीब पहुंचने वाला है, पच्चीस के करीब पहुंचने वाला है, तो उस टाइम आपको थोड़ा रिस्क लेके ही लगाना चाहिए। अगर जो आपको वो अपना स्टॉक बेस्ट लग रहा है, अगर जो आप फिर भी उसमें लगाना चाहते हो तो उसको अच्छे से स्टडी करके तब आप उसमें अपना पैसा लगा सकते हो। अदरवाइज अगर जो पीई रेशियो पच्चीस पे है, तीस पे है, अट्ठाईस, उनतीस, तीस पे है, तो आप उस टाइम पे होल्ड कर लो, ना लगाओ तो ही ज़्यादा बेहतर है। और वहीं अगर जो ग्राफ ऐसे बिल्कुल स्टेबल में चल रहा है, बिल्कुल सीधे में चल रहा है, तो उस टाइम पे आप पैसा ना लगाओ ना निकालो, जैसे है वैसे ही पड़ा रहने दो। तो ये होता है टेक्निकल एनालिसिस। ज्यादातर जो बिगिनर होते हैं वो टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पे ही स्टॉक मार्केट में पैसा लगाते हैं और इसी से धीरे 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 इसमें से स्टडी करके फिर वो अपना एडवांस लेवल पर सीख जाते हैं। Then उसके बाद वो और कंपनियों के बारे में जान समझ के उनके फंडामेंटल एनालिसिस देख के उन कंपनियों में आगे बढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। सो, इस तरह से आप स्टॉक मार्केट में अपने पैसे लगा सकते हो अगर आपके पास जीरो नॉलेज है तो फिर भी। मैं एक बार ग्राफ के बारे में बता देता हूं। ग्राफ में तीन ट्रेंड होते हैं, एक हाई ट्रेंड होता है, एक लो ट्रेंड होता है और एक स्टेबल ट्रेंड होता है। अगर जो ग्राफ ऊपर जा रहा है तो उसे हम हाई ट्रेंड बोलेंगे, और अगर जो ग्राफ नीचे जा रहा है तो उसे हम लो बोलेंगे, और अगर जो ग्राफ बिल्कुल सीधे में चल रहा है तो उसे हम स्टेबल बोलेंगे। तो इन्हीं के बेसिस पे आप स्टॉक मार्केट में एज ए बिगिनर पैसा लगा सकते हो और अपने हिसाब से अपना प्रॉफिट गेन कर सकते हो। सो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अगर जो अच्छा लगा हो तो प्लीज थोड़ा सा लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ एक और वीडियो में अच्छी सी, तब तक के लिए बाय बाय।